हलो फ्रेंड्स गुजिरात टेक्मोलोजिकल निउनिवर्सिटी अंदर अभ्यास करता मट्टा भाग ना विद्यार्थियों ने पेला बे सिमेस्टर नी अंदर एक सब्जेक्ट उफर थाई छे एप्लेट फिजिक्स जेनों कोड़ छे 4300004 आ क्वेश्चिन ना दह मोस्ट आ छे जने अंदर पेला 13 जेप्टर मात एफ इना मोस्ट्टाइम फर फ्रोर आप्यार डॉस्टल मात चिए소 यह सब्दाने इडिया चे आज सब्जेक्क ने अंदर किटल आग एक्जेंबल कुम पुछाई सकाँ गया चे यह चेप्टर वाइस आपने चोवाना चे तो चेप्टर नमबर 4 ओर हेंड थर्मोमेटरी बीधी और तरwar की करसा िए पाच इन्यों छोर चेपितर मापेलो क्वेस्टेन एक्सप्ले डिफरैंट ताहमच तंप्लां आप मनना विवीद्ड स्केल समझाओ Mayo पेल्व ने डिद्रेंट्राइब्यट्सके अक्सीड ओ नियाग्रेंट 를 ऑनेप्लिकेशन हेट कंडेक्शन हेट रादियेशन आतिरौ तौंधर मॉर्य powin यृणति नरा मॉल्य झेत निदनु diff दल्य आतिकरस खंडर्थ group कुणा त्रक्प्स घ। यह त्यार थे ज्या कंड़क्शन कंविक्शन अने रेडियाशन अने बाकी ना मोड़ फिट रास्पर क्वेश्चन नमबर टू अने त्री लगपग सेम छे करण के मोड़ फिट रास्पर न यंदर त्रणा जाओ से राइट शोर्ट नौट और हीट कैपेसिटी गर्मीनीक श अने अने फिट्स प्रींचिपल्स प्रिंस्ट्रक्षेन वर्किंग्स अने डिमेरिक्स यला जे इन्ट थर्मुमेटर आपेला चे इन्नो रचन आ यनु कार्या सद़ानत येना फाइदा अने गेर फाइदा अने खाम यह आमां थी कुई पोल्णिट चार मां थी एक पुच याद राखी लेवाने कि देखाई छे क्यों फिगर तो 100 परसंट ड्रोग करवा नीच जैते करिड़ने धारों के 4 मार्क ने अंदर के 3 मार्क मां पुछाएल हुए तो फिगर ना 2 मार्क सो मडी जाए पची थेयरी लखवा में थोड़ू आड़ावड़ू हुए तो कैवां दोनी बड़बर फिगर तो बद्यामा कंपल सारी ड्रोग करेली होवी जुए ताफवा पूछाए तोपन फिगर लखवानी फायदा ना गेर फायदा पूछाए तो यहां तमारे थेयरी जेचे श्पश्चलक्वी पड़े कि ना फायदो सूच एन गेर फैदा सूच अगे सब्सक्राइब एग आपकर दोरा थाथूनी थर्मल वहागता नखी करवानी बततती सम्झाँ पुछावानी पूरे पूरी संभावना चे अग्जाम्बल के या पुछावानी पूरे पूरी संभावना चे अग्जाम्बल के या पूछा से जोई लेए अ मेटल बार मेजर 60 cm at 10 degree centigrade अलफा नी वेल्यू आपेली चे अलएक दातुनों सडियों चे एनू टेम्परेचर 10 degree centigrade चे त्यारे साइट सेंट सेंटीमेटर नी लंबाय मापे चे तो एच्छो देगरी जेतलू टेम्परेचर था जाए त्यारे नी लंबाय के लिया से अलफा नी वेल्यू आपेली चे टेम्परेचर एट 60 सेंटीमेटर फॉम दे एड लोगर टेम्परेचर स्थीर स्थीति मां मीटर सडिया ना बे छेड़ा 300 अने 200 डिगरी संडिग्रेट पर छे निचा ताप मान ने छेरा थी साइट सेंटीमेटर पर ताप मांट सोधो आग एग्जम्पल आप मुझाई सके छे मित्रों शक्की हासे तो आज एग्जम्पल छे एनू सोलीशन टुक समयमा चैनल ने अंदर आपने मुंकी देसु जेती करीने एना जे मार छे एस सीक्यूर्ड ली तरगा कवर क चावद मार्ग मां क्वेशन पूछाए तो लगपग चार्थी छोग क्वेशन आज चेक्टर मां थी हासे आने एक्जम्पल पूछाई छे तो आठ टोपिक मां थी लगपग 10 क्वेशन बाहर आवे चे मोस्ट आइमपी जे अने त्रोन एक्जम्पल छे आटलों करी नाको क्वेशन नमबर वन डिफाइन ओर डिफ्रेंशियेट रासवर्स वेवज एन लोंजी टिटिटल वेवज तो मोस्ट आइमपी क्वेशन रासवर्स तरंगो अन रेखांस तरंगो नी व्याक्या आपो अत्वा बन्ने वच्चे नो बहत सम्झावो व्राइट रिलेशन सिप बेट्वेट्विएन व्याक्या पूछाए फ्रिकोंसी वेलेंथ एन में वेवलोसिटी ऺीसिसियेटी रीलेसिप आप अपने ऐख देवां में आकति आखिज यावतियों कर वाже और अर। वा नीग ने यावीनित मीलिव they provide लक्य दिवाने write the properties of light wave and sound wave प्रकाष्द चरंग अने वनी तरंग ना गोर्धर्मो लको write the Newton's formula for velocity of sound and explain Laplace's reforms in it वनी न वेग माटे Newton's Sutra लको अने तेमा Laplace na Sutra समझाव QUESTION NO.5 define phase phase समझाव explain the phase difference with diagram phase न तफावत अकृ। टिवाद समझाव Define interference Describe the types of interference Interference नी व्याख्या आपो अने तेना प्रकारणों व्याख्या आपो Question number seven Definition पुछाईचा व्याख्या आपो Reverberation, reverberation time Echo and coefficient of absorption of sound आवाजना स्वसकनो बुणाग Write the Sabine's formula for the reverberation time and explain each term in it Reverberation समय माटे Sabine's formula लखो आने तेमाना देरेक्ट सम्दाने सम्झाओ अथ्वा Explain the factors affecting reverberation time and acoustic of bedding पुनह प्रवर्तन समय आने मकान ज्वनी ने असर करता परिबड़ो सम्झाओ आज question एवी ते पुछाई Write factors affecting the acoustics of the bedding इमारतना ज्वनी सास्त्रा ने असर करता परिबड़ो लखो question number 10 Write 10 properties of ultrasonic waves ultrasonic तरंगों ना 10 गुंधर्मों लखो अथ्वाइवी ते पुछाई Write the applications of ultrasonic waves ultrasonic तरंगों ना उप्योगों लखो अथ्वाइवी ते पुछाई Write the applications of ultrasonic waves as a sonar for the measurement of the depth of the sea दर्यानी उंड़ा इमा को अमार्टे ultrasonic तरंगों ना उप्योग ने sonar तरीके समझाओ इले समुद्र नी उंड़ा इमा को ना आवेटले ultrasonic waves उज़ी से तमारे खाईपण लखे देवाण अथ्वाइवी ते पुछाई Give the properties and applications of ultrasonic waves ultrasonic तरंगों ना गुण धर्मों अने तेना उप्योगों लखो अने एग्जेंबल के विच्ट पुछाई जोईए If the velocity of the sound is 330 meter per second and its frequency is 2500 hertz then find out wavelength of the sound एक तज सूत्र थिया आख्वेश्टिन जेचे आए एग्जेंबल छे एनो solution करी सकाई छे अवाजनों वेगा पेलो छे अवर्तना पेलो छे तो एनी तरंग लंबाई सोधो definition आवर्ति वेतो पन आप्रोब्लेम जेचे एनों solution जे एए आपने लाकी सक्सू example number 2 the size of an auditorium is given its total sound absorption is given find out the reverberation time एल एक auditorium छेनों कदा पेलो छे एनो कूल द्वर्नी शोषणा पेलो छे तो प्रती करमणस नों समय शोधवानों छे आठ जया नम बिल्ले पाच चाली देलो छे सेम प्रोब्लेम छे एक्जाम मा पुछावानी संभावना छे तो त्राण मा थी कोई पन एक टैपनो question एक्जाम ने अंदर असे हावे बितरो जुनो शेलबस जे बिल्许 लावर्ज जन से 23 00004 ए विद्यार्तियो माटे ने अखवै्ला नव miraculous supports शे अन्वा सब्चेक्ट न विद्यार्तियो माटे ना आ क्वेस्टन całती explain properties and applications of nanotechnology in various fields alpha particle, beta particle, gamma rays इना विसे सम्झाओ, बीके नो नियम सम्झाओ, अने किर्णोत सद्विगी पदार्थ माटे विस्थापन नो नियम सम्झाओ, सम्स्कृत मा लखो, reflection, refraction, dispersion, total internal refraction, interference, polarization and diffraction. मित्रो आ चाहर क्वेश्चन जेचे, ए नवा सिलेबस मा नथी जुना सिलेबस नियंदर छे, तो मित्रो अभियास करतारो, आ एक्जामने अंदर बद्धाने सारावां सारो गरेड आवे, कूब सारो भविश्य बने, तमें महरत करे, नागल बतो, ए तमाम इद्यार्थी मित्रों ने कपुप सुबेदे.